विल्कुल आसानी से लादी पाऊ तो इसे हम बेना यस्ट के बेना बेकिंग पाऊडर बेकिंग सोड़ा और बेना ओवन की से बनाने जा रहे है घर पर तो अगर आपके पास इन में से कोई इसी पी चीज नहीं है जैसे आपको गर दाबेली या फिर पाऊ भाजी खाने के मन क बजार बंध आप बाहर से नहीं ले सकते हैं तो आप घर पर इसे असानी से बना सकते हैं घर की चीजों से तो पूरा वीडियो ज़रू देखे और इसे जरू घर पर एकवर ट्राइब करें और आपको यह हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक हो शेर करना ना सब्सक्राइब कीजिए हमारी चैनल को और प्रेस कीजिए बैल आइकॉन पर ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे सबसे पहले हम एक बोल प्रचनी में डेट कप मेंदा लेंगी एक चमच इसमें हम PCV चीनी एट करेंगी यानिके शुगर पावडर एट करे अब हमें एक पेकेट इनो फ्रूट सॉल्ट का लिया है तो वह हमें इसमें एट करना है एक ज़्यू नेयकिन को सम哈想 कांतर हैं इसे हम साफ भाथों से पहले दखये अब इसमें हम चार पमस दही करेंगे दही हमें लेना है और हमारा घटता है इसमें दही हमएं घटता ही चाहिए यह दो चमच हमने ओई लिया है इसमें से हम एक चमच अभी एड़ करेंगे इसमें और इसे मिक्स करेंगे इच्छे से अब इसमें हम पानी एड़ करेंगे और इसका हमें सॉफ्ट डो देयार करना है तो देखिए दो इस तरीके से इतना सॉफ्ट होना चाहिए अब इससे हम मसलेंगे साथ से आठ मिनट तक तो देखिए हमने ये दो को साथ मिनट तक अच्छी से मसला है दिख से ते चिकना कर लिया है अब ये दो को और विल्कुल सॉफ्ट है इतना सॉफ्ट ही होना चाहिए दो बिल्कुल भी टाइटनिंग होना चाहिए अब ये हमने एक साफ कपड़ा लिया है जिसे गीला कर लिया है तो इसे हम ढग देंगे 10 मिनट के लिए तो 10 मिनट हो चुके है तो देख सकते हैं आटा हमारा फूल गया है इसे हम विधाव टीस्ट बना रहे हैं क्योंकि अभी सभी के घर में येस्ट तोगरा होती नहीं है त तो इनों डालने से इतना जादा नहीं फूलेगा जितना कि इस तालने से फूलता है तो अब ये जो आटा है इसको हम लेंगे अब जो हमारा बचावा ओल है उससे हमें लेना है इस तोड़ा तो इसे हम 6-7 मिनट फिर से अच्छे से मसलेंगे और देखिए अगर आपके पा भी रलिए लेकिन , इस तरहे ही से अच्छे से मसरना बहुत ही जद्रूरी है इसमें भी बाकिस ऀ पेशा को घंड ने मसद्रो इसे गयिसंे अच्छेा करको है creating आठे को अच्छी से मसल लिया है भोज को अच्छी से मसल लिया है अब दिसके इस तरह के से हमें रोल के लिया है वापार तो देखिये डो हमसला हो गया है अब हम इसको कट करेंगे चैप से अब यह हमने एक केट तिन लिया है इसमें हम और लगाकी से अच्छे से ग्रीज कर लेंगे मैंदर डस्ट करेंगे इसके उपर इसको अच्छे से पिला देंगे इसमें अब हमारे कटके वर हिस्सा है उसको लेंगे और इसको हमें इस तरीके से हाथों से गोल करेंगे तो देखे गोल हमारे रेडी है इसी तरीके से सारे गोले बनाने हैं तो दीखिए हमें सारे गोलो को इसमें रख दिया है और आधे आधे इंच के दूरी पर हमें रखा है इसको अब इसके उपर हम थोड़ा सा इस तरह के से दूद को लगा देंगी अब दूद के जगा पर ऑईल भी लगा सकते हैं तो देखिए हमने गैस पर कढाई को प्रीहीट कर लिया था दस मिट तो देखिए हमने यह इस ले लिया है कि ताकि ठोड़ा ऊचा रहा है अगर आपके पास कोई बरतन है प्लेट वगर आप वह भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन थोड़ा ऊचा ही बरतन यूज़ करें तो ज इसे हम पाइच मुनिट तेज पांज परेंगे उसके 吧 हम इसे estàट पंदरा मिट्स लो मीद्यम पर पर पका हम पर पिक खेक लेंगे, तो देख़ी हम निषको बीट मेडियों 7 माधी च्छक लोके के बीच में गैक था अग़ियों के ऊपना थेंग अग्या ववेय वा धुक्व 20 मिनिट रखेंगे जिससे जो हमारे पाव है वो एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे तो देखिए 20 मिनिट हो चुके है और इसमें हम आपको बताना भूल गए थे कि हमने पाव में थोड़ा सा ओई लगा लिया था उपर कोखोने के बाद जब निकाला कढाई से बाहर तब हमने थो अच्छे बने हैं आप एक चेकर की दिखाते अर्थCause देख सकते हैं कितनी सौफ्ट है और अंदर तक प्रापर कुखो चुकते हैं अग्दम जाली दार बने है और आ तो आप कभी पाव भाजी खाने का मन कर रहा है या फिर दाविली खाने का मन कर रहा है तो आप इसे बना बना सकते हैं घर पर पाव को होम मेड वह भी बिना इस्ट के बिना ओवन के और बेना बेकिंग पावडर बेकिंग सोडा के और दिखें ये दो को हमनी 10 मिन्ट रेस्ट पर रखा था बट अगर आप ड्रेस्ट पर नहीं रखना चाहते तो आप इसे तुरंत भी बना सकते हैं आप मैं अपनी प्यारा से कमेंट में सबस्क्राईब हृश्या लिए बेल आइक पर अगली वीडियो में तक तके लिए थांक्यू